हाँ तो नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छे होंगे। और <clears throat> हमारा जो वर्णिका का अंतिम क्लास है, इसका आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे। और आज की क्लास के बाद आपका जो वर्णिका का हमारा जो बुक है, जिसमें पाँच चैप्टर हैं, ये बच्चों पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। और आप लोग बताइए कैसा फील कर रहे हैं? क्या आप लोगों ने इसके पहले वाले सारे chapters, chapter one, chapter two, chapter three और फोर तक देख लिया है? तो एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे यस लिख दें जल्दी जल्दी से कि गुरुजी हमने चैप्टर नंबर फोर तक बहुत आसानी से बहुत अच्छे से देख लिया है। ठीक है जी, जल्दी से मुझे बताओ क्या आप लोगों ने देखा है, हाँ या ना बच्चों? कहते हैं इतना प्यारा सा हमारा ये बुक है, इतना प्यारा बुक है, नाम है बच्चों हिंदी, और ये पार्ट नंबर दो यानी कि वर्णिका है, और धरती कब तक घूमेगी ये चैप्टर है। हर बच्चे के मन में <laughs> रहता है गुरुजी ये पार्ट पढ़ा दीजिए। चैप्टर नंबर पार्ट है, पाँच है, और संपूर्ण अर्थ को हम लोग समझने वाले हैं, एक एक चीज को बहुत बेहतरीन तरीके से हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए एक बार सारे दोस्तों में खूब शेयर करते हैं और प्यारे बच्चों मन से पढ़ते हैं। <clears throat> तो प्यारे बच्चों जल्दी से आप सभी लोग शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप ग्रुप पर, टेलीग्राम ग्रुप पर, जहां शेयर करना है कर दीजिए। और कितना अच्छा फील कर रहे हैं मुझे बताओ <clears throat> कि सर बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, है ना? आप लोगों को बहुत अच्छा फील हो रहा होगा। <clears throat> चलिए आज का मोटिवेशन देखते हैं। कहते हैं वक्त बड़ा अजीब होता है, इसके साथ चलो तो किस्मत बदल देता है। वक्त बड़ा अजीब होता है, इसके साथ चलो तो किस्मत बदल देता है, और ना चलो तो किस्मत ही बदल देता है। <laughs> तो प्यारे बच्चों हम बार बार कहते हैं आपको क्लास में <clears throat> कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है हमारे जीवन में, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? तो आप बोलोगे गुरुजी हमारे जीवन में सबसे इंपॉर्टेंट है टाइम। टाइम बोले तो समय। और प्यारे बच्चों जिन्होंने समय के साथ चला है, जिन्होंने समय का सही उपयोग किया है, जीवन में वही आगे बढ़ा है। तो बच्चों आपको भी जीवन में समय का सही उपयोग करना है। और बच्चों पूरा गोधूली आज समाप्त होने वाला है, तो आप लोग तैयार हैं? <laughs> जल्दी यस यस कर दीजिए। <clears throat> बच्चों वर्णिका में टोटल पांच चैप्टर हैं, ठीक है। वर्णिका में <clears throat> टोटल पांच चैप्टर हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि भैया बताओ पहले चैप्टर का नाम क्या है, तो पहले का नाम है दही वाली मगम्मा। दही वाली मगम्मा बच्चों, पहले चैप्टर का नाम है दही वाली मगम्मा। बच्चों ये बताओ कि दही वाली मगम्मा जो चैप्टर है ये किस भाषा की है, यानी किस भाषा से अनुदित है? तो आपका उत्तर है गुरुजी ये कन्नड़ भाषा से अनुदित है। और दूसरी बात है बच्चों, दही वाली मगम्मा जो ये जो कहानी है इसके इसके आ, मतलब कहानीकार कौन है? तो आप कहेंगे श्रीनिवास। कौन है? श्रीनिवास जो है ये इसके कहानीकार हैं। दूसरा नंबर चैप्टर हम आपको पढ़ाएं बच्चों जिसका नाम है ढहते विश्वास। क्या पढ़ाएं बच्चों? ढहते विश्वास। ये बताओ कि ढहते विश्वास जो कहानी है ये बच्चों किस भाषा से अनुदित है? तो आप कहेंगे कि सर ढहते विश्वास जो है ये किस भाषा से है? <laughs> तो उड़ीसा की कहानी है, तो बच्चों उड़िया है। क्या लिखेंगे? उड़िया। और इसके जो <clears throat> इसके जो क्या हम लोग क्या कहते हैं, इसके जो आ, मतलब कहानीकार हैं वो कौन है? तो इसके कहानीकार हैं <laughs> ढहते विश्वास के कहानीकार हैं सात कोड़ी होता। कौन है बच्चों? सात कोड़ी होता इसके कहानीकार हैं। अगर बच्चों हम अनुवादक की बात करें, लो भैया इसमें अनुवादक भी लिखो, इसके अनुवादक कौन है जल्दी बताओ, इसके अनुवादक कौन है? तो बच्चों इसके अनुवादक हैं बी आर नारायण। कौन है? बी आर नारायण इसके अनुवादक हैं, बी आर नारायण। बच्चों सात कोड़ी होता इसके अनुवादक हैं राजेंद्र प्रसाद मिश्र। राजेंद्र प्रसाद मिश्र। यहां से क्वेश्चन खूब बनते हैं मेरे बच्चे, बहुत बनते हैं। अगर पूछा जाए आपसे तीसरा नंबर जो चैप्टर था जिसका नाम है बच्चों मां, मां कहानी किस भाषा से अनुदित है जल्दी बताओ, मां कहानी किस भाषा से अनुदित है? सारे दोस्तों के पास शेयर करो, कम से कम तेरह मतलब हजार बारह सौ बच्चे तो जुड़ने चाहिए ना, गुरुजी की बेइज्जती हो जाएगी नहीं तो। <laughs> कहते हैं सर मां कहानी जो है ये बच्चों मां गुजराती है ना, मां जो है ना ये किसकी है? गुजराती। और इसके लेखक है ना, इसके जो आ, इसके जो है बच्चों हम कह सकते हैं वो कहानीकार कौन है? इसके कहानीकार कौन है? मां। तो मां के कहानीकार कौन है <laughs> जल्दी बता दो। तो आप बोलोगे सर मां कहानी के कहानीकार कौन है, जल्दी बताओ, मां कहानी के कहानीकार कौन है? सर मां कहानी के कहानीकार है ईश्वर, अच्छा भूल गए थे हम, ईश्वर पेटलीकर। कौन है बच्चों? ईश्वर पेटलीकर है, ईश्वर पेटलीकर। बच्चों इसके अनुवादक कौन है जल्दी बताओ, इसके अनुवादक कौन है? इसके अनुवादक है गोपाल सिंह नागर। कौन है? <clears throat> गोपाल, गोपाल दास या सिंह है, गोपाल सिंह दास या को भी जो है नागर है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, <clears throat> चौथा हमने पढ़ाया था आपको, है ना, चौथा हमने पढ़ाया था बच्चों, आ, क्या पढ़ाया था? नगर कहानी। नगर, नगर बच्चों किस भाषा से अनुदित है बताओ? नगर जो है ये किस भाषा से अनुदित है? तो आप बोलोगे सर नगर जो है ये तमिल भाषा की है। और इसके जो, इसके जो अनुवादक हैं वो कौन है, है ना, <clears throat> माफ करना अनुवादक नहीं, इसके कहानीकार कौन है? नगर के कहानीकार कौन है जल्दी बताओ, नगर के कहानीकार कौन है? तो आप बोलोगे सर नगर में सुजाता, क्या बोलोगे? सुजाता, सुजाता है ना, एस रंगराजन। बच्चों इसके अनुवादक कौन है? इसके अनुवादक है ए, है ना, के जमुना ना, इसके अनुवादक है के जमुना, के जमुना इसके अनुवादक हैं। बोलो <clears throat> कितने बच्चों को ये चीज याद है अच्छे से कि सर आपको याद है तो हमें भी याद है? कितने ऐसे बच्चे हैं जिसको ये अच्छे से याद है? एक बार यस कर दो कमेंट बॉक्स में, क्योंकि बच्चों यहां से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, यहां से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए इसको याद रखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, बहुत ही ज्यादा जरूरी है। <laughs> हाँ जा बच्चों, आज पढ़ने वाले हैं पांचवा, <clears throat> यहां से बहुत नंबर आता है। पांचवा नंबर चैप्टर हम पढ़ने वाले हैं, पांचवा नंबर चैप्टर जिसका नाम है धरती कब तक घूमेगी। धरती कब तक घूमेगी, कब तक घूमेगी।
ठीक है बच्चों, घरती कब तक घूमेगी, सबसे पहले यह किस भाषा की कहानी है बताओ, यह किस भाषा की है? ठीक है, घरती कब तक घूमेगी यह किस भाषा की कहानी है? तो बच्चों याद रखना, घरती कब तक घूमेगी, मैं ट्रिक बताता हूं, साल भर। क्या बोलना बच्चों, घरती कब तक घूमेगी तो कहना साल भर। और जब धरती घूमेगी बच्चों तो हम राज करेंगे। क्या करेंगे बच्चों बताओ? हम राज करेंगे। क्या करेंगे? राज करेंगे। राज करेंगे मतलब राजस्थानी, राज करेंगे मतलब यह किस, है ना, ये क्या है बच्चों? राजस्थानी है, राजस्थानी है। और बताओ बच्चों, धरती घूमेगी तो हम राज करेंगे, कब तक घूमेगी? साल भर। साल भर से याद रखना सावर दैया, साल भर का मतलब है इसके लेखक हैं सावर दैया, दैया रे दैया सावर दैया। <laughs> ठीक है ना। तो बच्चों <clears throat> इसके जो है नाम क्या है? सावर दैया। नाम क्या है? सावर दैया। याद रखिएगा बच्चों, जल्दी बताओ नाम क्या है? सावर दैया। और इसके अनुवादक कौन है? अगर आपसे पूछा जाए घरती कब तक घूमेगी इस कहानी के अनुवादक कौन है, ये कहानी सुनने के बाद बच्चों अगर आपके आंख में आंसू ना आ जाए तो कहना, इस कहानी को सुनने के बाद आप रोने लगोगे, मुझे पूरा विश्वास है बच्चों। लेकिन आपको रोना नहीं है, <clears throat> चीजों को हम समझाएंगे। एक पहले बच्चों इस कहानी में देखेंगे एक बूढ़ी माँ जिसके पति नहीं है इस दुनिया में और जिसके तीन बेटे हैं, और वो तीन बेटे मिलकर के एक बूढ़ी माँ को नहीं पाल सकते हैं। ये सब जब आप सुनेंगे तो आपको लगेगा सर क्या अजीब चीज है। ठीक है, इसके अनुवादिक है ना, <clears throat> इसके बच्चों अनुवादक कोई नहीं है, ये स्वयं है, स्वयं इसके अनुवादक हैं। स्वयं मतलब इसके अनुवादक भी सावर दैया ही हैं, इसके अनुवादक भी <clears throat> सावर दैया ही हैं, दैया रे दैया सावर दैया। तो इसके अनुवादक भी कौन है बच्चों बताओ? ठीक है, इसके अनुवादक भी सावर दैया हैं। बच्चों आप और हम सभी गांव में रहते हैं, कुछ बच्चे शहर में भी रहते होंगे। आपने अक्सर बच्चों गांव में ऐसा देखा होगा कि एक माँ होती है जो अपने दो बच्चे को, तीन बच्चे को, पांच बच्चे को, आठ बच्चे को अच्छे से पाल लेती है, लेकिन वही बच्चा, वे सभी बच्चे मिलकर के अपनी माँ को नहीं पाल सकते हैं। क्या आपने कभी ऐसा सुना है? हाँ सर, हमने सुना है सर, ऐसा होता है। इसलिए तो बहुत सारे बूढ़े बुजुर्ग जो हैं वृद्धा आश्रम में रहते हैं, क्योंकि उनके बच्चे जिन्होंने अपनी माँ का दूध पिया था, वही बच्चे जिसे माँ ने अपने गोद में खिलाया था, वही बच्चे जिसे माँ ने तेल से मालिश किया था, वही बच्चे जिसे माँ ने चलना सिखाया था, वही बच्चे जिसे माँ ने माँ ने बच्चों दुनिया की दुनिया के बारे में बताया था, एक दिन वही बच्चे अपनी माँ को, अपने पिता को वृद्धा आश्रम छोड़कर आ जाते हैं और अपनी माँ को और अपने पिता को नहीं खिला सकते हैं। बोलो बच्चों, ये दुनिया की कड़वी सच्चाई है या नहीं? आप सभी लोग बताओ। बोलते हुए बच्चों मेरे रोंगटे खड़े हो गए, सारे रोंगटे खड़े हो गए। तो सोचो, आप लोग तो सुन रहे हो, आप लोग को भी बहुत अजीब फील होता होगा, हाँ सर ऐसा होता है।
बच्चों, हम एक, हम कहानी पढ़ने वाले हैं, धरती कब तक घूमेगी। इस कहानी में कुछ ऐसा ही है, इस कहानी में कुछ ऐसा ही है कि एक माँ जिसके तीन बेटे हैं और तीन बेटे मिलकर के एक माँ को नहीं खिला पा रहे हैं। आपने अक्सर अपने आसपास के गांव में देखा होगा, अपने अपने घर में भी आपका हो सकता है आपके घर में भी ऐसा होता हो कि आपके पिताजी आपकी दादी को अच्छे से नहीं खिला रहे होंगे। तो बच्चों याद रखना, जब बूढ़े लोग हो जाते हैं तो हमें उनसे घृणा होने लगती है, लगता है ये तो बुढ़िया है, इस तो बूढ़ा है, इसको देखकर हमें, अरे हम तो बहुत स्मार्ट हैं, हम तो बहुत स्मार्ट हैं, हमारी चमड़ी एकदम गोरी गोरी है, हमारी चमड़ी एकदम टाइट है, बूढ़े की चमड़ी झुलस गई है। बूढ़ा बोला <coughs> बोलते बूढ़ा चुप हो जाओ। लेकिन बच्चों याद रखना, एक दिन आप भी बूढ़े हो जाओगे और आपके भी जो दादा होंगे, सॉरी आपके भी जो पोते होंगे, वो पोती होगी या फिर नाती या नतनी होगी, वो भी आपकी कद्र नहीं करेगी। तो प्यारे बच्चों आप बताओ, क्या आप <clears throat> बूढ़े लोगों, क्या आप <clears throat> बूढ़े इंसान की कद्र करते हो? यस और नो। बच्चों अगर आप चाहते हैं कि गुरु जी का ध्यान रखना, अगर आप चाहते हैं बच्चों कि अपने गुरु जी का आप सम्मान करते हो, अगर आप <clears throat> Disha Online Classes वाले संजय सर का ध्यान रखना, अगर आप बच्चों जीवन में संजय सर का सम्मान करते हैं, जीवन में यानी मेरा आप सम्मान करते हैं, तो बच्चों याद रखना एक चीज, अपने माता पिता, अपने माता पिता की इज्जत करना। अगर आप अपने माता पिता की कद्र करेंगे तो मैं मन ही मन समझ लूंगा कि आप अपने <laughs> आप मेरी कद्र कर रहे हो। अपने माता पिता की कद्र का मतलब समझो आप मेरी कदर कर रहे हो। मैं कभी दोस्तों के साथ जाता था, जब टेंथ क्लास में पढ़ता था, मम्मी बोलती थी तुमको वहां नहीं जाना है, मन ही मन हम बोलते थे मोटकी कहीं की हमको जाने नहीं देती है ये और वो, मन ही मन हम बोलते थे। लेकिन बच्चों कहीं भी जाते, मम्मी डीजे जा रहा है, मतलब डांस करने जाए, नहीं जाना है तुमको, मन ही मन बोलते थे कम से कम मोटकी हमको जाने क्यों नहीं देती है, ऐसा हम लोग मन ही मन सोचते थे। लेकिन बच्चों कहीं भी हम बोलते थे मम्मी वहां घूमने जाना है, हमको बारात जाना है, मम्मी हमको मेला देखने जाना है, मम्मी हमेशा मना करती थी। लेकिन बच्चों एक समय आया जब मैं इस मुकाम पर पहुंचा हूं, तो अभी मैं उस माँ को मतलब आप लोगों के सामने बच्चों नमस्कार करता हूं कि आज उसकी देन है, उसी की देन है बच्चों जो आज मैं यहाँ खड़ा हूँ, आपके सामने दो शब्द कहने के लायक बना हूँ। ठीक है, तो बच्चों वर्तमान में जब माँ कुछ बोलती है तो आपको बुरा लगता होगा, आपके पिता कुछ बोलते हैं बुरा लगता है, लेकिन बच्चों एक समय आएगा जब आपको याद आएगा कि माता पिता और शिक्षक हमेशा से वो सही ही बोलते हैं, हमेशा से वो सही ही बोलते हैं। पर ये दुनिया है बच्चों, जब तक आप खुद से ठोकर नहीं खाओगे तब तक आप नहीं समझ पाओगे। तो आइए बच्चों देखते हैं एक कहानी बच्चों, एक बूढ़ी औरत की कहानी।
एक बूढ़ी औरत की कहानी देखते हैं और इस कहानी को देखने के बाद, सुनने के बाद अब आप बोलोगे कि सर ये क्या हो रहा है। आइए बच्चों, आपके सामने एक बूढ़ी औरत बनाते हैं, आपके सामने एक बूढ़ी औरत बनाते हैं। ये है आपके सामने एक औरत बच्चों, ये है आपके सामने एक औरत। नाम बताने की कोशिश करें आप सभी लोग कि नाम क्या है इसका। तो बच्चों आप बोलेंगे सर एक औरत है जिसका नाम है, बूढ़ी औरत है, सब लोग कमेंट बॉक्स में लिखना इसका नाम क्या है। ये जो कहानी हम पढ़ रहे हैं इसमें मुख्य पात्रा जो है उसका नाम क्या है। उसके बाद इस औरत के तीन बेटे हैं, उसके बाद इस औरत के तीन बेटे हैं, आपके सामने तीन बेटे बना देते हैं, ठीक है, आपके सामने हम तीन बेटे बना देते हैं और आप लोग बताना इनके तीन बेटों का नाम क्या है, जो जो इन्हें है ना, इनके तीन बेटों का नाम क्या है बच्चों, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताना। और इनकी तीनों की प्यारी प्यारी पत्नी भी बना देते हैं, तीनों की ये प्यारी प्यारी पत्नी भी, ये प्यारी प्यारी पत्नी है जिसके कारण से, जिसके कारण से लड़ाई झगड़े होते हैं, ठीक है ना। ये तीन प्यारी प्यारी पत्नी है बच्चों, इसको ध्यान से देखना, ठीक है। ये प्यारी प्यारी पत्नी है और यहाँ पर बना देते हैं इसके पोते, यहाँ इसके पोते हैं, ये पोती है और ये इसका पोता है, ये इसका पोता है, ये इसका पोता है बच्चों, ठीक है, ये इसका पोता है, ठीक है। तो प्यारे बच्चों <clears throat> जिसको हम लोग देखने जा रहे हैं, <clears throat> जिस कहानी को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, इस कहानी में हम जिसके बारे में बात करने जा रहे हैं उस <clears throat> उस महिला का नाम क्या है बच्चों? तो आप कहोगे सर उस महिला का नाम है सीता। क्या नाम है? सीता। सीता। क्या इसके पति इस दुनिया में हैं? क्या इसके पति इस दुनिया में हैं? आप बोलोगे सर पति इस दुनिया में नहीं है। सर हमने दही वाली मंगम्मा पढ़ा था, उसमें भी पति नहीं था। ढहते विश्वास में पतिदेव थे लक्ष्मी के, जो कोलकाता में काम करते थे। हमने तीसरा चैप्टर माँ पढ़ा सर, उसमें भी जो थी वो आ, मतलब कि आ, क्या बोलते हैं, मंगू की माँ, उसके भी पति नहीं थे। चौथा चैप्टर हमने पढ़ा नगर सर, जिसमें हमने वल्ली अम्माल के बारे में पढ़ा, उसके भी पति नहीं थे। और पांचवा चैप्टर पढ़ रहे हैं धरती कब तक घूमेगी, इसमें है सीता, इसके भी पति इस दुनिया में नहीं है सर। ये किसने कहानी बनाया सर? आ जाओ बच्चों आगे बढ़ते हैं। इसके सबसे बड़े बेटे हैं जिसका नाम है, सबसे बड़ा बेटा जिसका नाम है बच्चों कैलाश, सबसे बड़ा बेटा जिसका नाम है कैलाश, ठीक है। इसका दूसरा बेटा बच्चों कैलाश है, ध्यान रखना, सबसे बड़े बेटे जिसका नाम है कैलाश, और इसके दूसरे बेटे जिसका नाम है बच्चों नारायण, क्या नाम है? नारायण। और इसका तीसरा बेटा जो सबसे छोटा है जिसका नाम है बिज्जू बच्चों, क्या नाम है? जिसका नाम है बिज्जू। तो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि सीता के कितने बेटे हैं, तो कहना बच्चों सीता के तीन बेटे हैं। बताओ कौन कौन सा? तो कहना बच्चों कैलाश, कैलाश, नारायण और बिज्जू। कैलाश, नारायण और बिज्जू तीन बेटे हैं।
अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए बच्चों ये बताओ कि कैलाश की पत्नी का नाम क्या है, तो ये इसकी पत्नी है, ध्यान से देखना, ये इसकी पत्नी है, है ना। कैलाश की पत्नी का नाम क्या है, तो बच्चों कहना कैलाश की पत्नी का नाम है राधा, है ना। कैलाश की पत्नी का नाम क्या है बच्चों, कैलाश की पत्नी का नाम है राधा। कैलाश की पत्नी का नाम बच्चों कहना राधा है। और अगर आपसे पूछा जाए ये बताओ नारायण की पत्नी का नाम क्या है, तो नारायण की पत्नी का नाम बच्चों है ना क्या है, नारायण की पत्नी का नाम भंवरी है। क्या है, भंवरी। नारायण की पत्नी का नाम है भंवरी। और अगर आपसे पूछा जाए कि बिज्जू की पत्नी का नाम क्या है, तो कहना बच्चों बिज्जू की पत्नी का नाम है पुष्पा। क्या नाम है, पुष्पा राज, है ना। तो बच्चों बिज्जू की पत्नी का नाम है पुष्पा, पुष्पा। और देखें इसके बाद किसी भी बच्चे का नाम यहां नहीं दिया गया है, किसी भी बच्चे का नाम इस कहानी में नहीं दिया गया है, नहीं दिया गया, नहीं दिया गया है। इसकी गिनती है क्या, नहीं सर, इसकी गिनती हम करेंगे अनेक पोते पोती। क्या बोलेंगे इसको, हम बोलेंगे बच्चों अनेक पोते पोते। क्या बोलेंगे इसको, नाम देखेंगे अनेक, अनेक पोते पोते पोतियां, है ना, पोतियां, ठीक है। तो प्यारे बच्चों आप लोग देख लिए इस कहानी में टोटल कैरेक्टर को आप समझ गए, बोलो हाँ या ना, ठीक है। क्या आप सारे कैरेक्टर को समझ चुके हैं कि हाँ सर इस कहानी में, ये जो कहानी है इसमें टोटल सात कैरेक्टर हैं। पहला कैरेक्टर है सीता, जिसके तीन बेटे हैं, कैलाश, नारायण, बिरजू, और तीन बहू हैं, पुतहू हैं, जो, जो भी बोल सकते हो, राधा, भंवरी और पुष्पा, ठीक है। और अनेक पोते पोतियां हैं, इसकी कोई गिनती नहीं है, इसकी कोई गिनती नहीं है। तो बच्चों बोलो क्या हम क्लास को शुरू करें, क्या हम आपको कहानी समझाने की कोशिश करें बच्चों? तो एक बार सब लोग क्लास को लाइक कर दीजिए, सभी लोग प्यारे बच्चों इस क्लास को जल्दी से, जितने भी प्यारे प्यारे बच्चे हैं सब लोग क्लास को लाइक करके शेयर कर लीजिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं बच्चों। <clears throat> अब ये दुख भरी कहानी है, सुनना पड़ेगा आपको, बहुत दुख भरी कहानी है। एक बच्चा एक ही चीज बार बार कमेंट कर रहा है, मुझे बहुत बुरा लग रहा है। दुख भरी कहानी सुनना है आपको बच्चों, दुख भरी कहानी आपको सुनना है, मतलब एक चीज अलग है, ठीक है। आ जाओ बच्चों, दुख भरी कहानी सुनना है आपको, स्टार्ट करें? हाँ sir, yes sir, yes sir, आ जाओ बच्चों। अब क्या होता है कि तीन बेटे, तीन बहू और अनेक पोतों पोतियों वाली है सीता। लेकिन बच्चों ये हमेशा उदास रहती है, ये घर में हमेशा उदास रहती है। आपके मन में आएगा सर ये क्यों उदास रहती है, तो बच्चों इसके घर में कोई भी इस, इससे ठीक से बात नहीं करता है, कोई भी इससे ठीक से बात नहीं करता है। जब आप बूढ़े हो जाते हैं, जब आपकी अहमियत खत्म हो जाती है, तो लोग आपसे बात नहीं करते हैं। तो बच्चों कोई भी जो है, कोई भी है जो इनसे बात अच्छे से नहीं कर सकता ना, कोई भी इनसे अच्छे से बात नहीं करता है, ठीक है। किससे बच्चों? सीता से कोई भी अच्छे से बात नहीं करता है, कोई भी, ना तो इसके बहुएं, ना तो इसके बेटे। और जब बहू और बेटे अच्छे से बात नहीं करेंगे तो पोते और पोतियां कहाँ से बात करेंगे? फिर भी पोते और पोतियां तो बच्ची हैं, बच्चे हैं, उनको क्या पता है, वो कभी इनके पास जाते हैं, खेलते हैं, दौड़ते हैं, आते हैं। तो बच्चों आप ये कह सकते हैं कि तीनों भाई में से कोई भी इसको अच्छे से रखना नहीं चाहते हैं, इसको खिलाना नहीं चाहते हैं। आइए बच्चों हम शुरुआत करते हैं एक बात। जब चाय दे रहे थे कैलाश, सुनिएगा ध्यान से, जब कैलाश इन्हें चाय दे रहे थे, जब कैलाश अपनी माँ सी, सीता को चाय दे रहे थे, तब कैलाश ने, तब कैलाश ने अपने दोनों भाई से, अपने दोनों भाई से नारायण और बिज्जू से कहा, नारायण और बिज्जू से कहा, कहा कि माँ को खिलाने का ठीका हमने नहीं लिया है। क्या बोला इन्होंने, बताओ क्या बोला? बोला कि माँ को खिलाने का ठेका हमने नहीं लिया है, तुम्हारा भी कोई फर्ज बनता है, तुम लोगों का भी कोई फर्ज बनता है, तुम लोगों ने भी घर में हिस्से लिए हैं, तुम लोगों ने भी घर में हिस्से लिए हैं, जमीन में हिस्सा लिया है, तो क्या माँ को खिलाने का हिस्सा, माँ को खिलाने का फर्ज तुम्हें नहीं है? गुस्से से बोला, किसने? कैलाश ने। कैलाश ने गुस्से से बोला कि अगर तुमने भी घर में हिस्सा लिया है, जमीन में हिस्सा लिया है, तो क्या माँ को खिलाने का ठीका या ठेका सिर्फ हमने लिया है? तो फिर नारायण ने बोला, नारायण ने बोला भैया जो आप कहें हमें मंजूर है, जो आप कहें हमें मंजूर है। फिर बिज्जू ने भी कहा भैया आप जो कहें हमें मंजूर है, हमें मंजूर है। तो बच्चों इसके बाद एक नियम बनाया गया, बोलो कौन सा नियम? तो इसके बाद एक नियम बनाया गया। तो कैलाश ने कहा कि आज से एक नियम बनेगा, आज से एक नियम बनेगा कि मां एक महीना करके तीनों के यहां खाएगी। कितना दिन करके जल्दी बताओ कमेंट बॉक्स में कि कौन सा नियम बना, कौन सा नियम बना जल्दी बताओ। तो एक नियम बना कि मां एक एक महीना करके तीनों के यहां खाएगी। यानी अभी अगर जनवरी का महीना है तो मां कैलाश के यहां खाएगी, फरवरी का महीना है तो मां नारायण के यहां खाएगी, और अगर मार्च का महीना आ गया तो मां बिज्जू के यहां खाएगी। बच्चों यह नियम बना दिया गया और मां जो है एक एक महीना करके तीनों के यहाँ खाती थी, एक दिन भी ज्यादा नहीं हो सकता था।
एक दिन भी ज्यादा नहीं हो सकता था खाने में, ठीक है। तो <clears throat> बच्चों ऐसे करके, है ना, जैसे ही एक महीना होता था तो माँ इसके यहाँ से इसके यहाँ जाती थी और फिर इसके यहाँ से इसके यहाँ। बच्चों खाने के साथ ध्यान रखना, खाने के साथ सिर्फ खाना नहीं मिलता था, खाने के साथ बहू की कई गालियां सुननी पड़ती थी। बुढ़ी मरती नहीं है, बुढ़ी ये नहीं होती है, बुढ़ी वो नहीं होती है, बैठे बैठे सिर्फ खाती है, ठीक है। तो बच्चों ये हमेशा हमेशा खाने के साथ साथ अपनी बहू के मुंह से तीखी तीखी वचन सुनने को मिलते थे। किसको? माँ को। माँ को। ये सिलसिला बच्चों जब भी जिसके यहाँ पर माँ आती थी, जैसे मान के चलो कि आज महीना खत्म होने वाला है, आज पारी बदल रहा था ना, पारी, आज महीना खत्म होने वाला है, तो जिस जिस बहू का महीना खत्म होता था वो बहू खुश होती थी। बोलो क्यों? क्यों खुश होती थी, जल्दी बताओ। इसलिए खुश होती थी कि अब बुढ़िया को नहीं खिलाना पड़ेगा। सोचो बच्चों, <laughs> बहू जिसने बेटे को पैदा किया, जिसने बेटे को बड़ा किया, उसकी बहू आकर बोलती है कि अब बुढ़िया को नहीं खिलाना पड़ेगा। और जिसके यहाँ जाती थी उसका मुंह लटक जाता था, जिसके यहाँ जाती थी उसकी बहू, उसके बेटे नाराज हो जाते थे कि अब एक महीना, एक महीना, एक महीना बुढ़िया को खिलाना पड़ेगा। कहते हैं कि पारी बदलने से, एक क्वेश्चन आता है बच्चों कि पारी बदलने से, पारी बदलने से बेटे और बहू उदास होते थे। पारी बदलने से बेटे और बहू उदास होते थे, जबकि बच्चे खिलखिला उठ जाते थे या बच्चे हंसते थे। क्यों? पारी बदलने से बेटे और बहू उदास होते थे, जबकि बच्चे खिलखिला उठते थे, बच्चे हंसते थे, ऐसा क्यों? तो इसका उत्तर लिखेंगे, पारी बदलने से बेटे और बहू नाराज होते थे, जबकि बच्चे खिलखिला उठते थे, क्योंकि पारी बदलने पर बेटे और बहू को ऐसा लगता था कि अब महीने भर माँ को खिलाना पड़ेगा, जबकि बच्चे ऐसा बिल्कुल नहीं सोचते थे। बच्चे तो ये सोचते थे कि दादी हमारे घर आ रही है, उसके साथ बैठकर खाएंगे, उसके साथ खेलेंगे, इसलिए बच्चे खुश हो जाते थे। तो बच्चों अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो क्या आप इसको लिख दोगे? बोलो हाँ या ना, हाँ या ना। यस सर। एक क्वेश्चन यहां से ये भी आता है, एक क्वेश्चन यहां से ये भी आता है कि है ना, एक मां, तीन बेटे और दो रोटी, है ना, दो रोटी, तीन बेटे, एक मां की कहानी कौन सी है, है ना? दो रोटी तीन मां, सॉरी, दो रोटी तीन बेटे और एक मां वाली कहानी कौन सी है, वाली कहानी कौन सी है? तो कहना बच्चों, धरती कब तक घूमेगी, धरती कब तक घूमेगी, है ना, धरती कब तक घूमेगी इस कहानी का नाम है, है ना। क्या नाम है बच्चों? धरती कब तक घूमेगी, है ना। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि दो रोटी तीन बेटे दो रोटी तीन बेटे और एक माँ वाली कहानी कौन सी है? तो कहना बच्चों घरती कब तक घूमेगी। अब बच्चों ऐसा सिलसिला चलता रहा, ऐसा सिलसिला चलता रहा बच्चों, ऐसा सिलसिला चलता रहा, है ना। एक बार कुछ बच्चे, कुछ बच्चे एक खेल खेल रहे थे। एक बार कुछ बच्चे खेल खेल रहे थे कि एक लड़की थी और उसके आंख में पट्टी बांध दिया था और वो लड़की और बहुत सारे बच्चे वहां पर खड़े थे, बहुत सारे बच्चे वहां खड़े थे और वो लड़की आंख में पट्टी बांध करके बोलती थी कि है ना, हाँ, कि आ, मुझे रोटी दे दो, मुझे रोटी दे दो, ठीक है। और वो जो खड़े बच्चे थे वो कहते थे माई माई अगले घर जा, माई माई अगले घर जा। तो फिर वो वहां जाकर बोलती थी मुझे रोटी दे दो, तो फिर कहता था माई माई अगले घर जा। फिर बोलते थे मुझे रोटी दे दो, माई माई अगले घर जा, मुझे रोटी दे दो, माई माई अगले घर जा। तो ये जब कहानी, ये जब बच्चे खेल खेल रहे थे गांव में, जब ये बच्चे खेल खेल रहे थे तो सीता यह देखकर बहुत उदास हो गई थी। सीता यह देखकर क्या हो गई थी बच्चों बताओ? सीता यह देखकर क्या हो गई थी? उदास हो गई थी। माई माई रोटी दो वाला खेल देखकर कौन उदास हो गई थी? माई माई रोटी दो वाला खेल देखकर कौन उदास हो गई थी? तो कहना बच्चों सीता। सीता क्या हो गई थी? उदास हो गई थी माई माई रोटी दो वाला खेल देखकर। अब बच्चों आगे क्या होता है ध्यान से सुनना। अब ये ऐसी कहानी एक एक महीने वाली कहानी बच्चों, एक एक महीने वाली कहानी कितने साल तक चली बताओ? ये कहानी पांच साल तक चलती रही, यानी माँ पारी बदलते रही, इसके घर, इसके घर, फिर इसके घर, फिर इसके घर, इसके घर, इसके घर, इसके घर करके महीना महीना करते हुए पांच साल बीत गया। और बच्चों आपको लगता होगा क्या ये पांच साल अच्छे से बीता? नहीं बच्चों, ये जो पांच साल बीते इसमें भी लगभग पच्चीस बार नहीं पचास बार, मतलब पच्चीस बार से भी ज्यादा झगड़े हुए, लड़ाई हुए, ठीक है। जब बार बार ऐसा हो रहा था, जब बार बार ऐसा हो रहा था तो एक बार फिर से गुस्सा आया। किसको बताओ? एक बार फिर से गुस्सा आया बच्चों, किसको? <laughs> एक बार फिर से गुस्सा आया कैलाश को। और कैलाश ने कहा कि ये कब तक चलेगा? कैलाश ने क्या कहा कि ये कब तक चलेगा कि मां एक दूसरे के घर जाकर के खाना खाए। ये कब तक चलेगा कि मां, मां भिखारीन की तरह एक दूसरे के घर जाकर के खाना खाए। तो मां सुनकर के ये खुश हो गई। मां को ऐसा लगा कि अब मेरा बेटा मेरे लिए कुछ अच्छा फैसला करेगा। अब मां क्या हो गई बच्चों? खुश हो गई कि मेरा बाट है ना, मेरा बेटा मेरे लिए कुछ अच्छा फैसला करेगा। तब कैलाश ने एक दूसरे नियम बनाए। बताओ बच्चों कौन सा नियम बनाया कैलाश ने?
कैलाश ने एक दूसरा नियम बनाया। बड़ा बेटा था ना कैलाश, इन्होंने एक दूसरा नियम बनाया। बोलो कौन सा? इन्होंने नियम बनाया कि माँ अब सबके घर जा जा करके नहीं खाएगी, हम सभी माँ को पचास पचास रुपये देंगे। कितने रुपए बच्चों बताओ, कितने रुपए? हम सभी माँ को पचास पचास रुपये देंगे और माँ अलग खाना बनाकर खाएगी। बच्चों ये रोंगटे खड़े हो रहे हैं बोलते हुए। जिस माँ के तीन बेटे, जिस माँ की तीन बहू, वहाँ माँ अलग से खाना बनाकर खाएगी, सुनकर कैसा लगता है? इसलिए कहते हैं बच्चों, एक माँ अपने तीन बेटे को, चार बेटे को, पाँच बेटे को पाल सकती है, पर वो सभी बेटे मिलकर के एक माँ को नहीं पाल सकते हैं। आप लोग अपनी माँ को इस क्लास को जरूर दिखाइएगा बच्चों, ठीक है। तब बेटे ने क्या नियम बनाए बताओ बच्चों? तो बेटे ने नियम बनाए कि हम सभी पचास पचास रुपए देंगे और माँ अलग खाना बनाकर खाएगी, अलग खाना बनाकर खाएगी। यह सुनकर सोचो सीता को क्या लगा होगा, अच्छा लगा होगा या बुरा लगा होगा? यह सुनकर बच्चों सीता को बहुत बुरा लगा और सीता को ऐसा लगा, जब मुझे अपने से ही खाना बनाकर खाना है तो हम घर पर क्यों रहें, हम कहीं दूसरे के घर जाकर के बर्तन मांज लेंगे, किसी के बच्चे को खिला देंगे, मतलब कुछ भी काम करके जब अपने से ही बनाकर खाना है तो हम कहीं दूसरी जगह भी खा लेंगे। तो बच्चों यह सुनकर, यह सुनकर जब सीता रात में सोई बच्चों, जब रात में सोई तो इन्हें नींद नहीं आया और रात भर ये सोचते रही कि अगर मुझे अपने से ही बनाकर खाना है तो हम इन लोगों के साथ क्यों रहें। और सीता बच्चों, सीता सुबह उठते ही, मतलब कि बहुत, मतलब रात में ही जो भोर होता है ना तीन चार बजे के टाइम में, ये बच्चों क्या हो गई बताओ, क्या हो गया जल्दी बताओ क्या हो गया, ठीक है। ये बच्चों घर छोड़कर चले गई, ये घर छोड़कर चले गई, है ना, ये घर छोड़कर चले गई। और उस दिन बच्चों इसे लग रहा था कि धरती और आकाश के बीच की दूरी बहुत कम हो गई है, धरती और आकाश के बीच की दूरी बहुत कम हो गई है। और सीता मन ही मन यही कहती थी कि धरती कब तक घूमेगी, और बच्चों जब धरती घूमेगी तो सारा क्या हो जाएगा, जितना भी धरती है ये पूरा का पूरा नष्ट हो जाएगा। कब तक ये घूमेगी, कब तक ये दिन, मतलब कब तक ऐसा चलता रहेगा कि माँ अपने बेटे को खिलाएगी पिलाएगी लेकिन बेटा माँ को नहीं खिला पाएगा। इसलिए इसलिए सीता हमेशा सोचती थी कि धरती कब तक घूमेगी और ये पूरा संसार ही क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अब यहाँ पर तीन चार पॉइंट्स आपको पहले बताने हैं बच्चों। जब तीन तीन बहू हो उसके बाद भी आपका, आपका ओढ़ना कैसा रह जाए, काला रह जाए, क्या रह जाए, काला रह जाए। काला क्या होता है, मतलब गंदा हो जाए। तो बच्चों एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सीता, है ना, सीता, सीता सीता बच्चों क्या देखकर रू आसी हो जाती थी? रू आसी मतलब रोने के जैसी, है ना, रू आसी मतलब रोने के जैसी हो जाती थी। क्या देखकर सीता रू आसी हो जाती थी? तो कहना बच्चों अपना काला ओढ़ना। क्या बच्चों? अपना काला ओढ़ना देखकर, अपना काला ओढ़ना मतलब जो ओढ़ना है वो इतना मैला हो जाता था कि उसका रंग काला हो जाता था। तो अपना काला ओढ़ना देखकर सीता कैसी हो जाती थी? तो बच्चों कहना कि अपना काला ओढ़ना देखकर सीता, सीता रुआसी हो जाती थी। अपना काला ओढ़ना देखकर बच्चों सीता रुआसी हो जाती थी। एक टॉपिक यहां से याद रखना बच्चों। अगला टॉपिक है कि जब ये लोग अलग हुए थे, जब माँ सबके यहाँ अलग-अलग रहकर खाती थी, तो उस समय बच्चों, उस समय जो है, उस समय जो है, उस समय जो है <clears throat> भवड़ी ने, किसने बच्चों, किसने, भवड़ी ने, है ना, भवरी ने रसमलाई बनाया था। क्या बनाया था बच्चों? एग्जाम में पूछा जाएगा कि माँ के लिए रसमलाई यानी सीता को रसमलाई किसने खिलाई थी, सीता को रसमलाई किसने खिलाई थी? तो बच्चों क्या कहना, सी ना <clears throat> कि सीता के लिए रसमलाई किसने बनाई थी? तो कहना बच्चों भवड़ी ने सीता के लिए रसमलाई बनाई थी। भवड़ी ने सीता के लिए रसमलाई बनाई थी। कहते हैं बच्चों किस दिन माँ को लापसी फीकी लगी थी? लापसी भी बच्चों खाना ही होता है, है ना, हम लोग पता नहीं इसको दूसरा कुछ बोलते हैं, लापसी। पूछा जाएगा बच्चों कि किस दिन लापसी फीकी बनी थी, पूछा जाएगा किस दिन लापसी फीकी बनी थी, तो बच्चों क्या बोलोगे, किस दिन लापसी फीकी बनी थी? तो बच्चों कहना नाहर सिंह वाले दिन, है ना, नाहर सिंह, क्या बोलना, नाहर सिंह वाले दिन, नाहर सिंह वाले दिन लापसी फीकी बनी थी। यानी कि सीता ने जब खाया था, लापसी ला करके इसने ना इसे दिया था, तो जब सीता ने नाहर सिंह वाले दिन, मतलब कोई त्योहार है बच्चों, नाहर सिंह वाले दिन त्योहार का नाम है, नाहर सिंह दिन है ना, नाहर सिंह वाले दिन लापसी अगर है ना सीता ने खाया था, तो वो बच्चों मीठा होना चाहिए, समझो खीर समझ लो, हटाओ नाम उसका लापसी है, है ना बच्चों, तो वो मीठा बनना चाहिए, लेकिन उस दिन फीका बना था। तो एग्जाम में पूछा जाएगा किस दिन, किस दिन लापसी फीकी बनी थी, किस दिन लापसी फीकी बनी थी, तो कहना बच्चों नाहर सिंह वाले दिन। ऐसे होली के दिन भी बच्चों लापसी बनती थी। एग्जाम में पूछा जाए कि होली के दिन सीता के घर क्या बनती है ना, क्या बनता था, होली के दिन क्या बनता था, अगर आपसे पूछा जाए तो कहना बच्चों कि होली के दिन भी लापसी ही बनता था। होली के दिन सीता के यहाँ क्या बनता था बच्चों, तो कहना होली के दिन भी सीता के यहाँ लापसी ही बनता था। लेकिन इस बार होली में, लेकिन इस बार होली में दाल के हलवे बने थे बच्चों, ठीक है ना। लेकिन इस बार होली में, रुक जाओ एक सेकंड देख के बताता हूं बच्चों, है ना, इस बार होली में, इस बार होली में बच्चों नहीं है इसमें क्या? पता नहीं। इस बार होली में बच्चों दाल के हलवे बने थे। दाल के हलवे किसने बनाए थे? राधा ने बच्चों। पूछा जाएगा कि दाल का हलवा किसने बनाया था? दाल का हलवा बच्चों तो आंसर बताओ क्या बताना कि दाल का हलवा किसने बनाया था? ठीक है तो कहना बच्चों कि दाल का हलवा बनाया था राधा ने। किसने? राधा ने बच्चों दाल का हलवा बनाया था। कहीं पुष्पा ना हो जाए, इसलिए मुझे देखना पड़ा। एक सेकंड बच्चों रुक जाओ, है ना। दाल का हलवा किसने बनाया था? सीता फाल्गुन तीन चार नाहर, हाँ लिखा है बच्चों कि नाहर सिंह वाले दिन खाना खाते हुए उसे लगा कि लापसी बिल्कुल फीकी है और निगलते समय लगता है कोर अगले, है ना, आ, आ, कोर गले में अटक रहा है। होली वाले दिन भी वह अनमनी और उदास थी। किस दिन वह उदास थी बच्चों? अगर पूछा जाए कि किस दिन वह उदास थी, किस दिन वह यानी सीता उदास थी, तो कहना बच्चों होली वाले दिन। क्या बोलना? होली वाले दिन उदास थी। पूछा गया है बच्चों उदास थी। होली वाले दिन वैसे तो लापसी ही बना करती है, लेकिन उस दिन कैलाश की पत्नी यानी कि राधा ने दाल का हलवा बनाया था। दाल का हलवा बनाया था। तो बच्चों दाल का हलवा किसने बनाया था बोलो? दाल का हलवा किसने बनाया था? तो दाल का हलवा बनाया था किसने? तो राधा, जो उनकी सबसे बड़ी पुतहू थी, सबसे बड़ी बहू थी, उन्होंने दाल का हलवा बनाया था, है ना। बच्चे उसको कहने लगे, दादी माँ दादी माँ कह रही थी कि कल से आप नारायण चाचा के हिस्से में खा, है ना, खाया करेंगी। दादी माँ आप सचमुच वहीं खाना खाएँगी क्या? और शाम को जब वह खाना खाने बैठी तब कैलाश की पत्नी राधा बोली, दाल का हलवा आप ही के लिए बनाया है, खूब पेट भर खाना। वह सोचने लगी कि दाल का हलवा हो या रोटी, खाने के लिए बैठने के बाद तो पेट का गड्ढा भरना ही पड़ता है। <laughs> ठीक है बच्चों, तो यहाँ से कुछ क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे, मुझे पूरा भरोसा है कि आप बता दोगे, है ना। तो मेरे भाई जल्दी से बताओ बच्चों, क्या सारे क्वेश्चन आप बता दोगे? कैसी लगी आपको कहानी? कितनी मतलब भद्दी लगी कहानी बच्चों? सर कहानी सुनने में तो अच्छी लगी, पर कहानी बच्चों बिल्कुल बुरी है। ठीक है, ये बच्चों सच्चाई है। इस कहानी में क्या, इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है बताओ। और आपसे पूछा जाए कि इस कहानी से हमें क्या सीख मिलती है, इस कहानी से हमें क्या सीख मिली बच्चों बताओ, क्या सीख मिली आपको इस कहानी से, क्या सीख मिली बच्चों? तो आप बोलोगे इस कहानी से क्या सीख मिली, तो आप बोलोगे सर इस कहानी से हमें यही सीख मिली कि कोई भी माँ और पिता अपने दो, चार, पाँच, दस बच्चे को बड़े आसानी से पाल लेते हैं। अगर हम लोग ही बात करें बच्चों तो हम लोग मतलब परिवार बहुत लंबा है, हमारे माता पिता ने हमें बहुत अच्छे से पाला पोसा है, लेकिन बच्चे जो होते हैं वो अपनी माता पिता को नहीं पाल पाते हैं। अब बच्चों कई बार लोग सीधे कह देते हैं कि हाँ शादी होने के बाद जो बहू आती है वो बेटे को बिगाड़ देती है। बच्चों हम एक बात कहते हैं, हाँ हम इस बात को मानते हैं कि आ, मतलब कि अलग घर से वो स्त्री आती है, वो लड़की आती है, तो वो थोड़ा सा मतलब कि लड़के के माँ को अपनी माँ नहीं समझती है और वो चीज़ नहीं होता। लेकिन बच्चों हर जगह ऐसा नहीं होता है। और देखिए कहीं ना कहीं बच्चों लड़के का भी गलती होता है। मान लीजिए कि अगर आप मतलब आप अगर इस चीज को अगर आप कद्र कर रहे हैं अपनी माँ की, तो आपकी जो पत्नी है वो भी बच्चों उसकी कद्र करेगी। अगर उसको पता जिस दिन चल जाएगा कि आप माँ की कद्र नहीं करते हैं, तो बच्चों आप लिखवा लीजिए हमसे कि आपकी पत्नी कभी भी कभी भी उस माँ की कद्र नहीं करेगी। इसलिए बच्चों अगर आप कद्र करते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी माँ के साथ ऐसा नहीं हो, ध्यान दीजिएगा, मैं सारे बॉयज को कहना चाहता हूँ, सारे लड़के को कहना चाहता हूँ, अगर आपको बच्चों ध्यान दीजिए, अगर आपको, अगर आप बॉयज हैं, अगर आप सोचते हैं कि भविष्य में आपके माता पिता के साथ ऐसा नहीं हो, तो आप पहले अपने मम्मी पापा से बहुत प्यार कीजिए, तब आपकी जो पत्नी होगी वो भी उसको प्यार करेगी। हाँ बच्ची, अगर आप अगर आप एक लड़की हैं, अब आपके लिए मेरा संदेश है कि आप अभी से अगर आप अपने माता पिता के को अच्छे से प्रेम करेंगे, उसके बातों को मानेंगे, उसकी इज्जत करेंगे, तो आप जहाँ जब आप ससुराल जाएंगे तो वहां पर भी इज्जत करेंगे और फिर उनके माता पिता को भी आप खुद के माता पिता को समझेंगे, फिर फिर बच्चों ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो मेरे बच्चों इससे हमें यही शिक्षा मिलती है कि माता पिता अपने बच्चे को अच्छे से पाल लेते हैं, पर बच्चा जो है वो माता पिता को नहीं पाल सकते हैं। तो बजट है ना। तो प्यारे बच्चों, क्या आप टेस्ट के लिए तैयार हो? जल्दी बताओ यस और नो। क्या आप एक छोटा सा टेस्ट देने के लिए तैयार हो? तो मुझे यस और नो बताओ, है ना। सीता को बच्चों अपने ही घर में घुटन महसूस होती थी, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सीता को अपने ही घर में घुटन महसूस क्यों होती थी। बच्चों अपने ही घर में घुटन महसूस इसलिए होती थी क्योंकि सीता के तीन बेटे थे, तीन बहू थे और अनेक पोते पोतियां थे, पर उनसे कोई अच्छे से बात नहीं करता था, कोई आकर के उसका हाल समाचार उससे नहीं पूछता था, इसलिए सीता को अपने ही घर में घुटन महसूस होती थी बच्चों, ठीक है ना। आ जाओ तो क्वेश्चन शुरू करते हैं। सबसे पहले कि ये जो कहानी है धरती कब तक घूमेगी, यह किस भाषा से अनुदित है? धरती कब तक घूमेगी यह किस भाषा से अनुदित है, बताओ किस भाषा से? तो आप कहोगे कि सर धरती कब तक घूमेगी यह जो कहानी है यह किस भाषा से है? तो राजस्थानी भाषा से, राजस्थानी भाषा से। इसके कहानीकार बताइए कौन है, इसके कहानीकार कौन है? तो आप कहेंगे सर कि इसके कहानीकार हैं सावर दैया। कौन है इसके कहानीकार? हैं सावर दैया। आपसे पूछा जाए बच्चों कि ये बताइए कि इसकी मुख्य पात्रा कौन है, इसके मुख्य पात्र या पात्रा पूछे, इसके मुख्य पात्र कौन है? होना तो पात्रा चाहिए, पर कई बार एग्जाम में बच्चों पात्र दे दिया जाता है। इसके मुख्य पात्र कौन है? तो बच्चों लिखेंगे सीता। सीता के कितने बेटे हैं?
सीता के कितने बेटे हैं? तो कहना बच्चों सीता के कुल तीन बेटे हैं। आपसे अगर पूछा जाए सीता के सबसे छोटे बेटे का नाम बताओ, सबसे छोटे है ना, सबसे छोटे बेटे का नाम पाँच नंबर होगा, सबसे छोटे बेटे का नाम। तो बच्चों आपको पता है ना <laughs> कि सबसे छोटे बेटे का नाम था बिज्जू। क्या नाम था? बिज्जू था। अगर आपसे ये पूछा जाए कि बताओ भाई नारायण की पत्नी का नाम क्या था, नारायण की पत्नी का नाम खूब पूछा जाता है, नारायण की पत्नी का नाम बताओ क्या था। तो आपको पता है ना बच्चों, सबसे पहले सबसे बड़ा था कैलाश, उसकी पत्नी का नाम राधा था। नारायण की पत्नी का नाम भंवरी था। क्या नाम था? नारायण की पत्नी का नाम बच्चों हम भंवरी कहते हैं ना, भंवरी था। सातवां नंबर है बच्चों है ना कि सीता के लिए दाल के हलवे किसने बनाए थे? दाल के हलवे किसने बनाए थे? सीता के लिए दाल के हलवे किसने बनाए थे? तो आप बोलोगे सर राधा ने। किसने? राधा ने सीता के लिए दाल के हलवे बनाए थे। कहते हैं बच्चों किस दिन सीता को लापसी फीकी लगी थी, है ना, लापसी फीकी लगी थी किस दिन बच्चों बताओ, किस दिन सीता को लापसी फीकी लगी थी? तो आप बोलोगे किस दिन, जल्दी बताओ किस दिन। तो आप बोलोगे नाहर सिंह वाले दिन, है ना, नाहर सिंह वाले दिन उसको लापसी फीकी लगी थी। बच्चों अगर आपसे पूछा जाए किस दिन सीता उदास थी, किस दिन सीता उदास थी, अगर आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि सीता किस दिन उदास थी, तो आप सभी बोलोगे बच्चों कि सीता जो है होली के दिन उदास थी। किस दिन बच्चों? होली के दिन सीता उदास थी। होली के दिन सीता क्या थी? उदास थी, है ना। होली के दिन बच्चों सीता क्या थी? उदास थी होली के दिन, है ना। बेटे ने कितने कितने दिनों तक, है ना, सबके यहाँ खाने का नियम बनाया था। बेटों ने कितने कितने दिनों तक एक दूसरे के यहाँ खाने का नियम बनाया था, कितने कितने दिनों तक? तो कहना बच्चों एक महीना का, है ना, एक महीने, है ना, एक महीने तक का नियम बना था, या बच्चों तीस तीस दिन बोल सकते हैं, तीस तीस दिन। बेटों ने सीता को कितने कितने रुपए देने की बात की, बेटों ने कितने रुपए देने की बात की, कितने रुपए देने की बात की, बेटों ने कितने कितने रुपए देने की बात की, तो बच्चों कहना पचास पचास रुपए देने की बात की। अगला बच्चों पुष्पा कितना, पुष्पा किसकी पत्नी थी बताओ, पुष्पा किसकी पत्नी थी बताओ, पुष्पा किसकी पत्नी थी? तो आप कहेंगे सर <clears throat> कि राधा जो थी कैलाश की पत्नी, भंवरी थी नारायण की पत्नी, और पुष्पा बच्चों किसकी पत्नी थी? बिज्जू की पत्नी थी। किसकी? बिज्जू की पत्नी थी बच्चों। अगर आपसे पूछा जाए कि ये बताओ, है ना, तीन बेटे तीन बहू और अनेक पोते पोतियों की दादी कौन थी? तीन बेटे तीन बहू और अनेक पोते पोतियों की दादी कौन थी? तो कहेंगे बच्चों सीता। क्या नाम है? सीता, है ना। दो रोटी तीन बेटे और एक माँ वाली कहानी कौन है, है ना। दो रोटी तीन बेटे और एक माँ वाली कहानी कौन सी है? तो दो रोटी तीन बेटे और एक माँ वाली कहानी है घरती कब तक घूमेगी, घरती कब तक घूमेगी, घरती कब तक घूमेगी, है ना। एक दिन घर छोड़कर कौन चले गई, एक दिन घर छोड़कर कौन चले गई? तो बच्चों कमेंट बॉक्स में बताओ कि एक दिन घर छोड़कर कौन चले गई। तो बोलोगे सर एक दिन घर छोड़कर, एक दिन घर छोड़कर कौन चले गई? सीता चले गई। ठीक है, मुझे पूरा भरोसा है बच्चों कि इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं छू, मतलब छूटेगा, एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस चैप्टर से नहीं छूटेगा बच्चों। ठीक है, तो ये चैप्टर हो गया बच्चों the end, यानी चैप्टर समाप्त हो गया और चैप्टर के साथ साथ ये बुक भी समाप्त हो गया। इसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बच्चों आप लोग आराम से कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत आसानी से आप इसके सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कर लोगे। ठीक है बच्चों, the end हो गए, है ना, the end हो गए। कैसा लगा आपको ये चैप्टर आप मुझे बताओ एक बार सभी लोग बच्चों, है ना, एक बार सभी लोग बच्चों क्लास को लाइक कर दीजिए। मैं देख रहा हूँ कुछ लाइक्स की संख्या कम है, तो जितने भी प्यारे बच्चे हैं सभी लोग एक बार क्लास को जल्दी से लाइक कर दो फटाफट से, जितने भी बच्चे हैं ना, 1500 लाइक्स तो अभी होने ही चाहिए तुरंत बच्चों, 1500 लाइक्स होने चाहिए। ठीक है, अब कल क्या करा दें जल्दी बताओ। ये चैप्टर वर्णिका हमारा समाप्त हो गया, वर्णिका बुक बच्चों हमारा टोटल समाप्त हो गया, 5 चैप्टर थे, इसका बस ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव रह गया। जल्दी बताओ कमेंट बॉक्स में कल क्या करें। कल बच्चों मुझे ऐसा लगता है कि कल मैं आपको <laughs> एक, मतलब मेरा मन करता है कि कल मैं रिवीजन, मतलब पूरा, मतलब कल ऑब्जेक्टिव इसका करा दूं, सब्जेक्टिव करा दूं और बाकी सबको एक साथ रिवीजन करा दूं क्या, बोलो। अगर आप कल बोलते हो कोई सर पूरा रिवीजन करा दो, मैं करवा देता हूं। कल बच्चों हम क्या करते हैं, पहले इस चैप्टर का ऑब्जेक्टिव कराते हैं प्लस सब्जेक्टिव कराते हैं, उसके बाद जो बाकी के 4 चैप्टर हैं क्या करें, सिर्फ इसका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव कर कराएँ तो एक दबाएँ, नहीं सर कल एक काम कीजिए, इसका ऑब्जेक्टिव करा दीजिए प्लस सब्जेक्टिव करा दीजिए और प्लस में बच्चों जो बाकी चैप्टर हैं उसको भी एक बार रिवीजन करा दीजिए। जल्दी बताओ कि हम रिवीजन को अलग रखें, क्या हम ऐसे कर दें, दो बताएँ, या फिर हम ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव करा के रिवीजन अलग कर दें, ये बताओ। सर बहुत अच्छा लगा, सर बहुत अच्छा लगा हिंदी सर, हाँ हाँ कल भी तो हिंदी है ना, गोधोली सर नहीं इसको कराना पड़ेगा ना, कल तो खत्म करना है गोधोली, अब अगले सप्ताह से होगा, कल नहीं होगा। अरे टाइम है अभी, आराम करो। ऐसे मैंने पूरा गोधोली पहले पढ़ा रखा है, हम आपको लिंक दे देंगे बच्चों, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव प्लस रिवीजन ध्यान दीजिए, अगर जिसको जल्दी गोधोली पढ़ना है, जिसको जो भी चीज जल्दी पढ़ना है बच्चों, तो हम पूरा पढ़ा रखे हैं गोधोली। देखिए कैसे देखना है आपको, आइएगा YouTube पर, ध्यान दीजिए, जो बच्चे गोधोली देखना चाहते हैं आइए YouTube पर, YouTube पर आइए बच्चों, हम आपको दिखाते हैं कैसे आपको गोधोली खोजना है हमारा।
जो भी चीज ढूंढना है आ जाओ YouTube पर, YouTube में आकर के सर्च करना 10th हिंदी बाय, है ना। आज का हमारा थंबनेल अपडेट नहीं हुआ है क्या? आ जाओ, ये लिखना है ना बच्चों, तो चलो हम लिख के दिखाते हैं। यहाँ लिखना बच्चों 10th Hindi by Disha online classes, 10th Hindi. अच्छा प्लेलिस्ट में आना ना, फालतू का क्या देखना, प्लेलिस्ट में आना, अपना जो चैनल है उसके प्लेलिस्ट में आ जाना, सिंपल सी बात है। ये अपना वीडियो चल रहा है अभी, ये चल रहा है ना, यस सर, यस सर चल रहा है, ठीक है। इसका साउंड बंद कर देते हैं। आ जाओ भैया, अरे क्या हाल चाल है आप सभी के, ठीक है। ये अपना चैनल पर आना, ठीक है। कितने बच्चों को प्लेलिस्ट मालूम है जल्दी बताओ, कितने बच्चों को ये प्लेलिस्ट मालूम है कि प्लेलिस्ट क्या होता है? पता है आपको प्लेलिस्ट? ये वाला दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है तो जल्दी बताओ। हाँ सर पता है। ये पहला आता है होम, दूसरा आता है वीडियो, तीसरा शॉर्ट, चौथा लाइव, पांचवा प्लेलिस्ट। प्लेलिस्ट देखा है आपने? हाँ सर, हाँ सर देखा है प्लेलिस्ट। आना प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट पर क्लिक करना बच्चों, और सबसे नीचे आना है आपको। प्लेलिस्ट में देखो एक एक हमारा बना होगा प्लेलिस्ट में, कहीं आपका बना होगा भैया मेरे, कहीं हिंदी देखो यहाँ लिखा है गोधूली हिंदी संपूर्ण, ध्यान दो यहाँ लेना है गोधूली संपूर्ण हिंदी बना है, गोधूली संपूर्ण हिंदी। बच्चों गोधूली संपूर्ण हिंदी में आना, इस पर क्लिक करना, देखो देखो एक तिरपन वीडियो है, पूरा चैप्टर मैंने पढ़ा है पूरा बच्चों ध्यान दीजिए, पूरा बना हुआ है, ध्यान से देखो, ठीक है। मैंने पूरा पढ़ा है, ध्यान दीजिए, एक एक पार्ट करके मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है बच्चों, पूरा हिंदी मैंने पढ़ा रखा है, पूरा हिंदी। जो चैप्टर पढ़ाना है ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव के साथ, ठीक है। किसी ने देखा है तो हाथ उठाओ जल्दी से, हाँ सर हमने देखा है। देखो ये है आपके सामने हमारा पहले वाला हिंदी बच्चों, कैसा लग रहा है देखने में जल्दी बताओ। ये पूरा हमने हिंदी पढ़ा है। पिछले साल पता है आपको हमने लाइव हिंदी नहीं पढ़ाया है, <laughs> पिछले साल हमने लाइव हिंदी नहीं पढ़ाया था। कितने बच्चों को ये बात मालूम है, है ना? हाँ पिछले बार हमने ये हिंदी नहीं पढ़ाया था बच्चों, ठीक है। अब देखो एक एक वीडियोस को कितने बच्चों ने देखा है ये भी देख सकते हो। ये वीडियो है बच्चों, इसको देखने वालों की संख्या देखो कितनी है। इसको देखने वाले की संख्या है टोटल, कहां से देखें हम, व्यूज दिखाते हैं इसमें, दिखाएंगे बच्चों, हाँ यहाँ शायद दिखाएगा इसमें व्यूज, ठीक है। इसको देखने वालों की संख्या लाखों में है बच्चों, लाखों में, ठीक है ना, कई लाख बच्चों ने इसे देखा होगा, तो आप लोग जरूर देख लेना, ठीक है। पूरा हिंदी जो भी पढ़ना है आप प्लेलिस्ट में आइए, कवियों के नाम याद करने हैं, ये पूरा है बच्चों। हम पहले देखो यहाँ पर वर्णिका भी पढ़ा रखे हैं, और वर्णिका में तो भाई साहब वर्णिका के तो बहुत अच्छे व्यूज है, हमने देखे थे। यहाँ देखिए कितना व्यूज है, 512 के, यानी पांच लाख बारह हजार बच्चों ने देखा है, पांच लाख बारह हजार बार ये वीडियो देखा गया है, पांच लाख बारह हजार बार बच्चों, ठीक है। देखो वर्णिका के जितने भी वीडियोस हैं हम पहले ही पढ़ा चुके हैं, यहाँ देखिए ध्यान से, हाँ दूसरा बच्चों ये वाला देखिए, इसका ऑब्जेक्टिव ये है दही वाली ना, ये है ढहते विश्वास, ये है सब कुछ हमने पढ़ाया। माँ कहानी देखो, पिछले बार जो हमने ये पढ़ाया था बच्चों, क्या नाम है, धरती कब तक घूमेगी, देखो ये जो मैंने पिछले बार पढ़ाया धरती कब तक घूमेगी, इसको देखा है कितने बच्चों ने, इसको भी देखा है बच्चों दो लाख सत्ताईस हजार, ध्यान दीजिए दो लाख सत्ताईस हजार बार इसको देखा गया है। ये है बच्चों ध्यान दीजिए, ये है पिछले बार का सीता, इसको भी देख सकते हैं आप। ये बिरजू लिखा हमने, बिज्जू होगा, बिज्जू, नारायण, कैलाश, सीता, राधा, पुष्पा, भवरी, सब कुछ लिखा है बच्चों। <laughs> ठीक है, चलो बच्चों ध्यान दीजिएगा। अब आइए अब बात करते हैं, हम इसका नोट्स दे चुके हैं या देना है, जल्दी बताओ। क्या आपको नोट्स मिल गया है बच्चों? क्या आपको इसका नोट्स मिल गया है? संपूर्ण वर्णिका का नोट्स मिल गया है? एक बार बोलो यस और no. Yes sir, yes sir मिल गया है। अगर कोई नए छात्र हैं, अगर कोई नए बच्चे हैं, अगर कोई नए बच्चे हैं बच्चों, अगर कोई नए स्टूडेंट है, अगर कोई न्यू स्टूडेंट है, अगर आपको हमारा नोट्स नहीं मिला है बच्चों, तो आप हमारे बैच में ज्वाइन हो जाइए। बैच का नाम है dream four fifty plus batch, dream four fifty plus batch बच्चों, ठीक है। और कल हम इसका टेस्ट लगवाएँगे। तो बच्चों कल हम लोग पूरा वर्णिका का टेस्ट लगाने वाले हैं ऐप पर। कितने बच्चे हैं जो ऐप पर टेस्ट देने वाले हैं, जल्दी बताओ। ऐप पर हम बच्चों कल टेस्ट लगाने वाले हैं, ऐप पर, ऐप पर हम टेस्ट लगाने वाले हैं कल। Disha Online Classes को डाउनलोड कर लेना बच्चों। <clears throat> चलिए, तो सब लोग ड्रीम 450 प्लस बैच में ज्वाइन हो जाना, सारा नोट्स मिल जाएगा। अब इसमें ज्वाइन होने के लिए डाउनलोड कीजिए Disha Online Classes ऐप को, Disha Online Classes ऐप को बच्चों। अगर कहीं कोर्स खरीदने में दिक्कत हो, ये नंबर है हमारी टीम का, अभी कॉल कीजिए double seven double zero eight seven nine four five three, या दूसरा नंबर है बासठ जीरो तेरह बीस पांच सौ अंठानवे। किसी को भी अगर प्रॉब्लम होता है कोर्स खरीदने में तो जरूर खरीद लीजिए बच्चों। अब देखिए हम तो वर्णिका खत्म कर दिए, अब आप लोग घर पर पढ़ते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा ना, वादा कीजिए कि सर वर्णिका तो आप खत्म कर दिए, हम लोग पढ़ते रहेंगे घर पर, ठीक है। चार सौ निन्यानवे रुपए में बच्चों सारा नोट्स मिलता है, सारा हमारा लाइव क्लास वगैरह जो भी हम प्राइवेट क्लास लेंगे ऐप पर वो भी मिलेगा। अब लगता है बच्चों ऐप पर भी क्लास हमें देना चाहिए एक आध क्लास, <laughs> ठीक है। अब बच्चों ऐप पर भी देखिए हम क्लास के बारे में सोचेंगे, एक आध प्राइवेट क्लास हो, ठीक है। तो बच्चों आप सभी लोग क्लास को घर पे मेहनत कीजिएगा, मुझसे वादा करो, हाँ सर करेंगे, सब लोग वादा करो कि घर पर भी मेहनत करोगे, ठीक है। अब हमारा बच्चों हो गया गोधोली बुक है हमारे पास, उसको स्टार्ट करेंगे। सब लोग क्लास को लाइक कीजिए, नीचे कमेंट कीजिएगा क्लास आपको कैसा लगा। आज खत्म हुआ, कल हम इसका ऑब्जेक्टिव कर लेंगे और कल रिवीजन, कल आखिरी क्लास होगा वर्णिका का, उसके बाद खाली रिवीजन चलेगा जब भी कराएँगे तो, ठीक है। लवी बच्चों इसका प्लेलिस्ट बना देंगे हम आपको, देखते रहिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खूब मेहनत कीजिए। सुबह आठ बजे एसएसटी की क्लास डेली होती है, आठ बजे सुबह एसएसटी की क्लास होती है मनीष सर की, तो आप सभी लोग सुबह आठ बजे जरूर आइएगा। आप सभी प्यारे बच्चे सुबह आठ बजे जरूर लाइएगा बच्चों। इसका नोट्स एक बार, सर नोट्स कैसे पढ़ें, नोट्स को बच्चों निकलवा करके प्रिंट करवा के पढ़िए। गोधूली का पूरा, सॉरी वर्णिका का पूरा नोट्स मिला है, प्रिंट निकाल के पढ़ते रहिए, ठीक है। लव यू बच्चों, लव यू, ठीक है। चलो बच्चों मिलते हैं अगली क्लास में।